एक ऐसी टेक्नोलोजी जिससे क्रिकेट का खेल बारिश के कारण नहीं रुकने वाला आखिर क्यूं आई सी सी क्रिकेट बॉल में चिप लगा रही है और वो एक टेक्नोलोजी जिसने क्रिकेट और हमें और भी करीब ला दिया है। स्क्रीन पर दिखाया जाता है यहां आपने देखा होगा कि रीप्ले को बहुत स्लो मोशन में दिखाया जाता है जिससे कि अंपायर हर फ्रेम में हुई आक्टिविटी को क्लियरली देख सके इसके लिए मैदान में कई जगहों पर सूपर स्लो मोशन कैमराज लगाय जाते हैं जो फुटेज को कैप्चर करके सूपर स्लो मोशन फॉर्माट में दिखाते हैं बाट की अच को डिटेक्ट करने के लिए आपने एक और घजब की टेकनोलोजी तो देखी होगी जो है होट स्पॉट इसके लिए ग्राउंड की ऑपोजिट साइट्स पर साइट स्क्रीन के पास दो कैमरा लगाय जाते हैं जब भी कोई बाल बैट्समन के बैट या पैड से टकराती है तो इससे उस एरिया में थोड़ी हीट क्रियेट होती है और ये कैमराज उसी हीट को ट्रेस कर लेते हैं इंफ्रारेड में इस इमिज को देखने पर हमें ज्यादा हीट वाले एरिया पर वाइट स्पॉट दिखता है जिसको देखकर अमपायर को पता चल जाता है कि बाल कहां पर टकराई है आपको जानकर हैरानी होगी कि सिर्फ एक क्रिकेट मैच में होट स्पॉट टेकनोलोजी का यूज करने का खर्च तीन से चार लाक रुपए होता है इसलिए इसका यूज सिर्फ बड़े मैचस में किया जाता है वैसे क्या कभी आपने सोचा है कि मैच के दोरान अमपायर को इतना सब कुछ याद रहता कैसे है मतलब एक ओवर की कितनी बॉल्स हो चुकी हैं, कितने ओवर्स फेके जा चुके हैं और कितने रंस बने हैं ये वो कैसे याद रखते हैं इसके लिए अमपायर एक डिवाइस का यूज करते हैं जिसे हम अमपायर क्रिकेट काउंटर कहते हैं पहले अमपायर कुछ ऐसा डिवाइस यूज किया करते थे पर मॉडरन जमाने के साथ साथ अमपायर क्रिकेट काउंटर भी एडवांजड हो चुका है और अब ये कुछ ऐसा दिखता है दोस्तों IPL के कई मैचेस में आपने अंपायर के सर पर कैमरा लगा हुआ भी देखा होगा इस कैमरे की मदद से हम अंपायर की नजर से क्रिकेट के मैच को देख सकते हैं लेकिन इससे मैच में काफी disturbance create होता है और इसी लिए इसका ज्यादा use नहीं किया जाता वैसे मैच में असली disturbance तो बारिश create करती है सारा मजा किरकिरा हो जाता है यार क्रिकेट के खेल को हमेशा से ही खोले मैदान में खेला जाता है क्योंकि अक्सर ball हवा में काफी उपर चली जाती है पर बारिश के खतरे को देखते हुए हमने cricket matches में domed stadiums का concept भी देखा है साल 2000 में Australia के Victoria में स्थिट Dockland Stadium में Australia और South Africa का मैच हुआ था ये international cricket में domed stadium में हुआ एक मात्र मैच है इस stadium में BBL के कुछ matches भी देखे गए है वैसे आपको बता दू कि गुजरात के सूरत में दुनिया का पहला dedicated cricket indoor stadium बनाया जा रहा है और आने वाले सालों में हम वहाँ पर matches जरूर देख पाएंगे दोस्तों हाँ ये बात जरूर है कि domed stadium में खेलते समय हमें lighting का special इंतजाम भी करना होगा अब बात चली है lighting की तो आपने test matches के दौरान अक्सर umpires को light conditions चेक करते हुए तो देखा ही होगा इसके लिए umpires के पास एक light meter होता है cricket के मैदान पर खराब light conditions batsman को खासा परिशान कर सकती है और जरा आप imagine करो कि कोई शॉय बखतर जैसा bowler bowling कर रहा हो और ball ढंग से दिखे ही ना तो batsman की तो डर के मारे हालत पतली हो जाएगी शॉय बखतर वही bowler है जिनके नाम cricket history की fastest ball fakeने का record है अब आप ये सोच रहे होंगे कि यार ball की speed को कैसे check किया जाता है बॉल की speed measure करने के लिए एक device होता है जिसे कहते हैं speed gun या radar gun उसका use किया जाता है इस device को side screen के पास bowler की straight line में लगाया जाता है जिसे कि ये pitch की एक side से दूसरी side जाती हुई ball की speed को measure कर सके ये pitch की और radio waves भेजती है और फिर इन्हें receive करके pitch के respect में इस पर move होने वाले objects की speed को calculate कर लेती है जैसे speed measure करने के लिए हम distance into time करते हैं वैसे ही pitch की lens के हिसाब से radar gun time बता देती है कि कितने समय में ball batsman तक पहुँची है और फिर distance into time करके speed पता चल जाती है और इसे image processing software की मदद से instantly screen पर दिखा भी दिया जाता है दोस्तों जब भी कोई batsman LBW होता है न तो आपने उसके replays में ball के path का एक 3D visualization तो देखा होगा इसमें हमें clearly समझाता है कि ball bowler के हाथ से किस height से निकली कहां पर tip खाई और कहां पर जाकर लग रही है तो आखिर इस सब के पीछे कौन सी technology का use किया जाता है ये कमाल है hawk eye technology पर based ball tracking का इसके लिए ground के अलग-अलग areas में total 6 cameras लगाये जाते हैं ये cameras ball की tracking कर एक 3D visualization create कर देते हैं और इससे हमें पता चलता है कि pad पर लगी ball stumps पर जाकर टकराएगी की नहीं ये आपको काफी simple सी technology लग रही होगी सुनने में पर क्या आप जानते हैं कि इसके लिए उन cameras को bowler के हाथ से छूटी ball की हर 1 by 100 second की location को exactly track करना होता है तब जाकर हमें एक fair result मिल पाता है अब दोस्तों आपने stump के पीछे से कई बार धोनी की आवास तो सुनी ही होगी ये आवास stump माइक में capture जरूर होती है पर ये धोनी भाई की आवास सुनने के लिए नहीं लगाया जाता दरसल batsman के पीछे मौजूद 3 stumps में से बीच वाले stump में sound wave capture करने के लिए कैमरा और माइक लगा हुआ होता है ये कैमरा batsman के द्वारा लगाये गए shot को close से capture करता है जिससे कभी batsman का edge लगा तो empire को पता चल जाता है कि ball bats से टकराई है या नहीं तो इस technology का use यहाँ पर होता है तो दोस्तों stump माइक का क्या use होता है कि आपको आज पता चला है अब बात चली है stumps की तो इसकी bails भी आजकल काफी advanced हो चुकी है IPL में आपने LED वाली bails तो देखी होंगी आपको बता दूँ कि इनके एक पेर की कीमत 2,00,00, रुपए होती है लेकिन आखिर इनमें ऐसा खास क्या है तो दोस्तों इन bails के अंदर LED को जलाने के लिए batteries लगी होई होती है जैसे ही इने थोड़ा सा हिलाये जाता है वैसे ही LEDs जलने लगती है इसके लिए इनके अंदर motion sensors लगे होते हैं अब बात करते हैं spider camera की इसके दर्शन भी आपको ज्यादा तर IPL matches के दोरानी होते हैं spider camera cricket matches को cover करने में बहुत बड़ा improvement है क्योंकि ये viewers को एक angular view देता है जिससे match काफी interesting दिखाई देता है ये camera ground के चारों तरफ से wires से attached रहता है और live match के aerial shots लेता है और ये camera vertical और horizontally दोनों तरफ move हो जाता है इसलिए हमें पूरा stadium एक बार में ही दिख जाता है तो आखिर में बात करते हैं cricket की latest technology की जो है virtual reality headset इस साल IPL के दोरान presenters और कुछ random spectators को VR headsets दिये गए थे जो cricket के खेल को बहुत close से experience करने वाला एक मौका देते हैं और अब तो दोस्तों एक ऐसी technology आ चुकी है जिसकी मदद से ball खुद अपना हाल सुनाएगी मैं बात कर रहा हूँ smart ball की इसमें क्या होता है कि cricket ball के अंदर एक device लगा दिया जाता है जिससे ball के rotations, उसकी speed और उसे कितनी जोर से bat से मारा गया ये सब record होता है और ये सारी चीज़े control room में बैट कर real time में देखी जा सकती है तो आखरे में बात करते हैं pitch drop in technology की जो cricket की एक बड़ी दिक्कत को दूर करता है दरसल दोस्तों किसी भी cricket stadium में match कराने के लिए pitch को कई दिनों तक बनाना होता है जिसके बाद ही match possible हो पाता है अब भारत औस्ट्रेलिया और इंग्लिन जैसे देश जहां stadiums की कोई भी कमी नहीं है उन्हें इसमें कोई खास problem नहीं आती है लेकिन अमेरिका जपैन और योरोप के कई देश जहां एक भी ढंका cricket stadium नहीं है वहां cricket develop ना हो पाने का main reason pitch ही होती है यहीं पर pitch drop in technology काम आती है इसमें pitch को एक जगह बिलकुल अलग condition में बनाया जाता है और फिर इसे match से पहले मैदान में पहुचा दिया जाता है मतलब अब pitch की भी delivery होना शुरू हो चुकी है और मज़े की बात तो यह है कि अब भारत के खिलाडी भारत में रहते हुए ही Australian pitches पर practice भी कर सकते हैं तो दोस्तों इन सभी technologies ने cricket के खेल को पहले से कई अधिक interesting और fair बना दिया है होपफुली आने वाले सालों में हमें cricket में और भी advanced technologies देखने को मिलेंगी वैसे आपको इन में से कौन सा device सबसे ज्यादा fascinating लगता है हमें comment करके बताइए और अगर अब तक आपने हमारी ये वीडियो नहीं देखी तो आपने बहुत बड़ी चीज मिस कर दिये तो जल्दी से link पर click करके देखिए